तो दोस्तों वेलकम टू माई चैनल वाज है मेरे पास एयर ड्राइ क्ले चो मैंने काफे टाइम से खरीदी वी थी बट मैंने इसको यूज नहीं किया था तो चलो आज इसी से कुछ बनाते हैं आज मैं इनको यूज करके बनाऊंगी क्ले टॉइस बहुत ही सिंपल और इजी सबसे पहले ले ली है मैंने ये यलो वाली क्ले और देखो इस पैकेट में कितनी हवा भरी हुई है क्योंकि ये एर ड्राइ क्ले है अगर हम इसको ऐसे ही भार खुला छोड़ देगे तो ये बहुत जल्दी ड्राइ हो जाएगी और यूज करने के लायक नहीं बचेगी तो ये ले ली है मैंने यलो वाली क्ले और ये इतनी सॉफ्ट होती है बहुत सैटिस्पाइंग लगती है तो आपको खुदी दिख रही होगी ये कितनी अच्छी लग रही है दिखने में पन करता है बस इससे खेलते ही जाएं पर चलो अब अपना काम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम इसे दे देंगे एक कप का शेप बिल्कुल इस तरह से उपर से मैंने इसे चौड़ा किया है और नीचे से नेरो किया है बिल्कुल जैसे एक कप की शेप होती है तो देखो कप की शेप तो बन गई अब इसमें लगाते हैं हैंडल तो हैंडल बनाना तो बहुत इजी है कले की ऐसे लाइन जैसे बनानी है और कप में स्टिक कर देनी है तो कब तो बन चुका है तो अब मैंने ले ली है पिंग कले ये लाइट पिंग कलर की है और इससे देखो अब हम क्या बनाएंगे और ये वाली कले तो एकदम दिखने में चुनगम जैसे लग रही थी बबल गम की तरह है जो हम बच्वन में खाते थे आप लोगों ने भी जरूर खाई होगी इससे मैं बना रही हूँ एक क्यूट सपिगी जिसमें हम गोल शेप बनाएंगे जिससे पिगी का फेस बन जाएगा और जो एक गोल शेप का फेस बनाया है इसको हम कप के ओपर स्टिक कर देंगे और एर ड्राइ कले में आपको गलू लगाने की ज़रत नहीं होती है ये खुच से ही चिपक जाती है फेस बनाने के बाद हम बनाएंगे इनके छोटे-छोटे हाँ जो कि बनाना बहुत सिंपल है बस दो ऐसे गोले ले देने हैं छोटे-छोटे और उनको स्टिक कर देना है और ऐसे ही बना देंगे हम उसके कान भी जो मैंने ट्राइंगल शेप में बनाया है दोनों इसके मैं ब्लैक कलर की कले से बना दूंगी इसकी दोनों आइस यह देखो हमारा पीगी रेडी हो गया चलो अब दूसरा टॉई बनाते हैं इसके लिए सबसे पहले चाहिए हमें ब्लैक कले जिससे हम बनाएंगे एक हैट जैसे मैजिशियन के पास होती है बिल्कुल वैसे ही है हमारी हैट तो बन गई अब हम इसमें लगाएंगे एक रेड कलर का रिबबन रिबबन से मतलब यहाँ पे रेड कलर की कले से है के उपर हमने बनाया था पिगी और हैट के उपर हम बनाएंगे बनी का हमने एकदम गोल फेस बना देना है कले से और इसको हैट के उपर श्टिक कर देना है और अब हम बनाएंगे इसके दो बड़े-बड़े कान और साथी साथ बना देंगे इसकी पिंग कलर की नोस दो छोटी-छोटी आँखे भी तो हमारा बनी तो रेड़ी हो गया था लेकिन जो इसकी हैट थी वो काफी डल लग रही थी तो मैंने तोचा क्यों ना इसको कलर किया जाए तो मैंने किया इस पर ब्लैक एक्रेलिक कलर जिससे ये एकदम साइन मानने लग गए और ब्राइट हो गई तो देखो हमारा पिगी भी रेड़ी हो गया और हमारा बनी भी रेड़ी हो गया आपको आज का वीडियो कैसे लगा और ये क्ले टॉइस कैसे लगे धेना ये सिंपल रोप आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा तो हमारा पिकी कहा रहा है प्लीज लाइक और सब्सक्राइब और बनी कहा रहा है कॉमेंट करना मत बूलना थैंक्स पर वाचिंग तब तक के लिए बाई बाई